R S S नेता indresh kumar ने अपने अहंकारी वाले बयान पर सफाई दी है। उन्होंने कहा है कि जिसने भगवान राम की भक्ति की है वो सत्ता में आए हैं। यही नहीं, उन्होंने यह भी कहा कि pm modi की अगुवाई में देश विकास कर रहा है। आरएसएस सूत्रों के मुताबिक indresh kumar का बयान आरएसएस का आधिकारिक बयान नहीं है।
आरएसएस नेता indresh kumar के बदले सुर,
जिन्होंने राम की भक्ति की और धीरे धीरे अहंकार आ गया।
अहंकारी वाले बयान के बाद यू टर्न। अहंकारी वाले बयान पर indresh kumar की सफाई। लोकसभा चुनाव के नतीजों में बीजेपी को प्रचंड जीत नहीं मिलने पर आरएसएस कार्यकारिणी के मेंबर indresh kumar ने बीजेपी नेताओं पर तंज कसा था, लेकिन जैसे ही आरएसएस ने उनके बयान से किनारा किया, बयान को निजी बता दिया, तब से उनके सुर ही बदल गए। अब indresh kumar बीजेपी और pm modi की तारीफ करने लगे।
देश का वातावरण इस समय में बहुत स्पष्ट है। जिन्होंने राम का विरोध किया वो सब सत्ता से बाहर हैं। जिन्होंने राम की भक्ति का संकल्प लिया आज वो सत्ता में हैं और तीसरी बार की सरकार श्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में बन गई है। देश उनके नेतृत्व में दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की करेगा, यह विश्वास जन जन में जागृत हुआ है।
इससे पहले आरएसएस नेता के एक बयान से सियासी भूचाल आ गया था। उन्होंने बीजेपी पर निशाना साधते हुए कहा था कि अहंकार की वजह से भगवान राम ने बीजेपी को दो सौ इकतालीस पर रोक दिया। यही नहीं, indresh kumar ने विपक्ष पर भी तंज कसते हुए विपक्ष को राम विरोधी बताया था।
जिन्होंने राम का विरोध किया उनमें से किसी को भी शक्ति नहीं थी, सब मिलकर भी नंबर एक इन्होंने नंबर दो पर खड़े कर दिए। इसलिए प्रभु का न्याय बड़ा विचित्र नहीं है, बड़ा सत्य है, बड़ा आनंददायक है। इसलिए जिस पार्टी ने भक्ति की अहंकार आया उसको दो सौ इकतालीस पर रोक दिया, पर सबसे बड़ी बना दी। जिनके अंदर राम की अनास्था थी, अश्रद्धा थी, और उनको सबको मिलकर दो सौ चौंतीस पर रोक दिया। जिनके अंदर राम की अनास्था थी, अश्रद्धा थी, और उनको सबको मिलकर दो सौ चौंतीस पर रोक दिया। कहा तुम्हारी अनास्था का यही दंड तुम्हें है कि तुम सफल नहीं हो सकते। इसलिए जो राम की भक्ति करे तो निरअहंकार करे, और जो राम का विरोध करे उसका अकल्याण अपने आप है, प्रभु ने बिगाड़ दिया।
BJP के खिलाफ अहंकारी वाला बयान देने वाले indresh kumar R S S के कार्यकारिणी मेंबर हैं और राष्ट्रीय मुस्लिम मंच के प्रमुख भी हैं। एक सर्वे के मुताबिक आरएसएस से जुड़े संगठन राष्ट्रीय मुस्लिम मंच ने दावा किया था कि देश के कुछ प्रतिशत मुस्लिम मोदी सरकार के साथ हैं, लेकिन चुनाव परिणाम उसके अनुरूप नहीं आए, जिसके बाद indresh kumar ने बीजेपी पर सवाल उठा दिए। और जैसे ही आरएसएस नेता ने बीजेपी पर सवाल उठाए, फौरन श्री राम जन्मभूमि के मुख्य पुजारी सामने आए और indresh kumar पर ही सवाल खड़े कर दिए।
प्रयास बहुत दिनों से करते रहे कि हिंदू मुसलमान की एकता हो जाए और मुसलमान यह, यह जो भाजपा है, भाजपा को वोट दें जिससे कि इनकी विजय हो, हो ऐसा प्रयास करते रहे। लेकिन इसमें स्वयं इंद्रेश जी असफल हो गए, इसलिए वो आरोप अपने असफल होने का आरोप भाजपा पर लगाते हैं।
उधर बीजेपी का बयान भी सामने आया। बीजेपी ने कहा कि पार्टी को उतनी सीटें मिली हैं जितनी बीस साल में किसी पार्टी को नहीं मिली।
अब देखिए, अब ये तो ये है कि जितनी भारतीय जनता पार्टी को सीट मिली है दो सौ चालीस सीट, उतना कांग्रेस का तीन चुनाव का भी अगर काउंट करें तो लोग नहीं पहुंचते हैं। और आज वो लोग बड़ी बड़ी बात करेंगे तो ये ठीक नहीं।
indresh kumar और उनसे पहले संघ प्रमुख मोहन भागवत के बयानों से विपक्ष की खुशी बढ़ गई। विपक्ष के मुताबिक आरएसएस और बीजेपी में जितनी दूरियां होंगी, बीजेपी उतनी ही कमजोर होगी।
भाजपा में अहंकार आ गया था। चुनाव के पहले नहीं दिख रहा था इंद्रेश जी आपको कि भाजपा की चाल में, ढाल में, सूरत में, शकल में उनके दोनों नेताओं के अहंकार भर गया। जब आज उनकी सरकार नहीं बनी, चुनाव समाप्त हो गया, तब आप सर्टिफिकेट जारी कर रहे हो। अब आपके सर्टिफिकेट की कीमत क्या रह गई? और जिनको आप अहंकारी बता रहे हो वो तो इटली घूम रहे हैं। कौन सुनेगा आपकी? आप मेहरबानी करके अपना सर्टिफिकेट भाजपा को दीजिए, कांग्रेस को मत दीजिए। हम लोग भगवान राम के पुजारी हैं।
कि आरएसएस और बीजेपी के बीच मां बेटे का झगड़ा शुरू हो गया है और अब बेटे ने अपनी मां का त्याग करने का अभियान शुरू कर दिया है और मां ने बेटे को सबक सिखाने का अभियान शुरू कर दिया है।
आरएसएस नेता indresh kumar के बयान से विपक्ष की खुशी भी कुछ ही देर में खत्म हो गई, क्योंकि उन्होंने अपनी सफाई में ये कहा कि जिसने भगवान राम की भक्ति की है वो सत्ता में आए हैं।